जिस तरह डेंगी और करोना की वबा फैली हुई है जो डेंगी का जो दुबाओ है वो बहुत ही बढ़ चुका है और मरीज जो है वो असपतालों में दाखिल होना शुरू हो चुकी हैं मैं इस वक्त शादरा होस्पिटल में मजूद हूँ यहां पर क्या इंतजामाद किये ग है तो हमें डिपार्टमेंट की जानिब से बहुत सी इंस्ट्रेक्शन्स आई हुई है और बड़ा डिटेल्ड इंस्ट्रेक्शन्स हैं कि हमने किस तरीके से लेके डेंगी के खिलाफ काम करना है इसमें जो शादरा के हवाले से कर मैं बात करूं तो हमने मनो अन वो चीजें एडाप्ट की हैं जो डिपार्टमेंट हमसे चाहता है दाखले के जो इंतजामात हैं शादरा हॉस्पिटल में हमने अपनी कपैस्टी के मताबिक जरूर किया हुए हमने एक पूरा वार्ड नीचे बनाया हुए जो डेंगी वार्ड है इसमें दस बैड हमारे पास लेकिन हम हमने मजीद इंतजाम भी किया हुए है कि अगर अल्ला ना करें और ज्यादा हमें बैड की जरूरत हो तो हमने उपर एक पूरा वार्ड है जिसको हमने तियार किया हुए उसमें भी दस बैड हमारे पास और फिर उसका भी स्पिल ओवर हमने बनाया हुए मजीद हमने हैं है जो जरा अगर सीरियस हो जाए कोई मज़ीज उसका इंतजाम भी मौजूद है और हर स्टेशन पे डेंगी की वो सीबी सी की मशीन भी मौजूद है। जरी बिलकुल आपने MS आप जो डक्टर हैं उनकी बात सुनी उनका यही कहना है कि वजीर सिहत की तरफ से जो अहकामात अधायात जारी की गई हैं उस हवाले से शादरा टीचिंग असप्ताल में दो जो है रूम बना दिये गए हैं दो वार्ड बना दिये गए हैं तमाम सामात हैं मकमल हैं और किसी किसम की भी परिशानी का सामना किसी भी मुरीज को नहीं करना पड़ेगा